friends, आप में से काफ़ी दोस्तों का हमारे पास कमेंट आता है कि सर हमें बिजली फिटिंग का सामान चाहिए है, तो आप हमें कोई ऐसी कंपनियां बताइए जिसका कि बिजली फिटिंग का सामान बेस्ट हो। तो आज आप यहां पे देख सकते हैं हम आपके लिए दो अलग-अलग ब्रांडेड कंपनियों के बिजली फिटिंग के सामान लेके आए हैं। दोनों ही कंपनियां ब्रांडेड है, आपको दोनों ही कंपनियों के नाम भी सुने होंगे। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, ये जो सामान है, ये जो सैंपल हमने लिए हैं वो havells कंपनी के रियो मॉडल के लिए हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो मटेरियल लिया है हमने बिजली फिटिंग का, वो hosper कंपनी का लिया है। तो friends, दोनों ही कंपनियां ब्रांडेड हैं, दोनों की ही प्रोडक्ट आपको अच्छे देखने को मिलेंगे। अभी हम देखते हैं कि इन दोनों कंपनियों में भी क्या कुछ डिफरेंस देखने को मिलेगा। अगर आपको इन दोनों में से सिलेक्ट करना हो कि कौन सा सिलेक्ट करना है, तो वो आप ये वीडियो देखने के बाद सेलेक्ट कर पाएंगे। फाइनली मैं आपको अपना कंक्लूजन भी बताऊंगा कि अगर मैं अपने घर पे लगाता तो कौन सी कंपनी का लगाता, फीचर और फंक्शन के अकॉर्डिंग। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, यहां पर हमने havells कंपनी का जो रियो मॉडल है उसके जो कुछ सॉकेट स्विच और पावर सॉकेट हमने इस सीट के अंदर लगा रखी है। तो इसका लुक जो है वो आप देख सकते हैं। और इसके बैक साइड में भी आप देखेंगे तो आपको अलग कलर का और पूरा का पूरा यहाँ पे प्लास्टिक में देखने को मिल जाएगा। तो अभी हम hosper का भी देखते हैं। hosper में आप देखेंगे तो यहाँ पर हमने एक सीट के अंदर power switch, no sorry power socket, switch, दो सॉकेट यहाँ पे लगा रखी है, एक स्विच एक पावर सॉकेट यहाँ पे लगा रखी है। और इसके बैक साइड में आप देखेंगे तो आपको अलग ही मटेरियल देखने को मिलेगा। जैसे कि आप देख पा रहे हैं चीनी मिट्टी है, यहाँ पर सॉकेट है, लेकिन इसके साथ में एक लॉक देखने को मिल जाता है एडिशनल। इसके साथ में भी चीनी मिट्टी, चीनी मिट्टी, चीनी मिट्टी। तो इनके क्या फंक्शन है, क्या फीचर है, वो आपको अलग से देखने को मिल जाएंगे। तो friends, सबसे पहले जब हम मार्केट के अंदर जाते हैं तो ये देखते हैं कि हमें कौन से प्रकार की सीट लगानी चाहिए, यानी कि कौन से डिजाइन की। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो ये है havells कंपनी का जो रियो मॉडल है उसकी सीट है। आपको इस प्रकार की सीट इसके अंदर देखने को मिल जाएगी। जो इसका डिजाइन है वो आप देख सकते हैं काफी प्रीमियम है और ग्लोसी लुक के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। लेकिन friends, यहाँ पर आप देखेंगे तो इसके रियो मॉडल की यहाँ पे ब्रांडिंग की हुई है और इसके बैक साइड से देखेंगे तो आपको कंप्लीटली प्लास्टिक का देखने को मिलेगा। अगर हम इसको ओपन करके देखें तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं इसके अंदर का जो स्ट्रक्चर है इस प्रकार का देखने को मिलेगा। यहाँ पर दो होल यहाँ पर दिए गए हैं सीट के जो बॉक्स होता है उसके अंदर टाइट करने के लिए। अगर ये कभी टूट जाते हैं तो कॉर्नर में भी आपको यहाँ पे स्क्रू लगाने के लिए होल देखने को मिल जाएंगे, जो कि एडिशनल फीचर है। और इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है आप देख सकते हैं इस प्रकार की आपको देखने को मिलेंगी। इसके अंदर आपको जितने भी मॉडल की रिक्वायरमेंट है उतने मॉडल की आप ले सकते हैं, ठीक है। लेकिन friends, इसके अंदर आपको इस मॉडल के अंदर आपको सेम कलर यानी कि एक वाइट कलर ही देखने को मिलेगा। अगर आपको अलग कलर लेना है तो उसके लिए आपको अलग मॉडल चूज करना पड़ेगा। अभी हम देखते हैं friends Hosper कंपनी की। तो Hosper कंपनी की हमने यहाँ पे डिस्प्ले के अंदर भी लगा रखी है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये अलग कलर है, ये अलग कलर है, ये व्हाइट कलर है, वो ग्रे कलर है और वहाँ पे भी बड़ी बड़ी सीटें रख रखी है हमने। इसकी क्या खासियत है वो भी हम दिखा देते हैं आपको। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये यहाँ पे 12 मॉडल की सीट है। इसके अंदर आपको ग्लोसी लुक और बिल्कुल प्रीमियम लुक देखने को आपको मिल जाएगी। इसके बैक साइड में आप देखते हैं तो टोटली यहाँ पे प्लास्टिक मिल जाता है जो कि अच्छी क्वालिटी का है। ठीक है, अभी हम इसको ओपन करके दिखाते हैं। ओपन करने के लिए जैसे कि आप देख पा रहे हैं, सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे ये भी दिखा देता हूँ कि इसके ऊपर आपको Hosper कंपनी की ब्रांडिंग भी देखने को मिल जाएगी। ठीक है, इसको ओपन करने के लिए जैसे कि आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे हमने ओपन कर ली है और इसके यहाँ पर आप देखेंगे तो ये पत्ती, लोहे की पत्ती लगा रखी है। ठीक है, इससे क्या होगा, जब भी मान लीजिए आप इसके ऊपर पेच कसते हैं तो ये टूटेगी ही नहीं। मान लीजिए कभी कभार खराब भी हो जाती है तो इन्होंने भी यहाँ पे एडिशनल फीचर के लिए चारों कॉर्नर पे होल लगा रखे हैं, जिससे कि आप यहाँ पे भी टाइट कर सकते हैं। कई बार क्या होता है, जो बॉक्स होता है उनके सेंटर वाले पॉइंटों पे होल नहीं होते, कॉर्नर पे होते हैं, तो आप इनको भी यूज कर सकते हैं। और ये जो स्ट्रिप दी गई है, लोहे की पत्ती लगा रखी है, ये बहुत ही बढ़िया बात है जो कि Hosper ने कर रखी है। अगर मैं यहाँ पे बात करूँ havells ने, लेकिन havells ने यहाँ पे कोई भी लोहे की पत्ती वगैरह नहीं लगा रखी है, तो ये टूट भी सकती है और कुछ भी हो सकता है। लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे तो लोहे की पत्ती है, आपको तो ये पता ही होगा कि अगर लोहे की पत्ती है तो वो टूटने का खतरा नहीं है। और इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है वो मैं आपको दिखाई देता हूँ। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, हमने यहाँ से इस साइड से टच कर दी है, लेकिन इसको टूटने का खतरा बिल्कुल भी नहीं है। ठीक है, तो इसकी बिल्ड क्वालिटी का आपको अंदाजा हो ही गया होगा। friends, अगर आपको कितने भी मॉड्यूल की सीट चाहिए तो आप Hosper कंपनी से उतने ही मॉड्यूल की सीट ले सकते हैं। तो अभी हम सीट को हम रखते हैं साइड में। अब हम देख लेते हैं friends स्विच और सॉकेट को। तो सबसे पहले हम देखते हैं जो havells का रियो मॉडल है उसके बारे में। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये है वन वे स्विच, जो कि नॉर्मल स्विच 5 एम्पियर का, 6 एम्पियर का स्विच आता है। इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है आप देख सकते हैं, इस प्रकार की आपको देखने को मिलेगी। इसके अंदर आपको एक ही मॉडल देखने को मिल जाएगा। जो ये स्विच है friends, ये सिर्फ और सिर्फ havells की जो रियो मॉडल की सीट होती है, मैंने आपको पहले दिखाई है, उसी के अंदर लग सकता है। अगर आपको कोई और कंपनी की सीट के अंदर लगाना है तो नहीं लगेगा। ठीक है, इसकी बिल्ड क्वालिटी अच्छी दी गई है और इसका जो लुक है वो भी अच्छा दिया गया है। तो इस प्रकार के आपको ये 5 एम्पियर में इसके स्विच देखने को मिल जाएंगे। वहीं अगर हम बात करें Hosper कंपनी की, तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, Hosper कंपनी के पास अलग-अलग मॉडल के सेम रेटिंग के स्विच देखने को मिल जाएंगे। एक एक करके मैं आपको दिखाता हूं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये है Hosper कंपनी का पेंसिल टाइप यानी कि क्रोम के अंदर इस प्रकार का स्विच, जिसकी लुक आप देख सकते हैं। अगर आप प्रीमियमनेस यूज करना चाहते हैं तो ये वाला स्विच लगा सकते हैं। और आपको इसके ऊपर ब्रांडेड भी, ब्रांडिंग भी देखने को मिल जाएगी Hosper आईएसआई मार्क, ठीक है। और ये सिक्स एम्पियर का स्विच है। ये friends जो नॉर्मल हमारे घरों में जो बोर्ड लगा होता है उसके अंदर भी फिट हो जाती है, ठीक है। तो इसके लिए आपको कोई अलग से मॉडल लेने की जरूरत नहीं है, ये सभी मॉडल के अंदर स्विच लग जाते हैं। अगर हम दूसरे स्विच की बात करें तो ये इस प्रकार का आपको नॉर्मल स्विच देखने को मिल जाएगा जो कि छः एम्पियर के है। इसके अंदर आपको दो टर्मिनल इस प्रकार के देखने को मिल जाएंगे और ये इसके अंदर भी यहाँ पे आईएसआई मार्क Hosper कंपनी की ब्रांडिंग की हुई है। और यहाँ पर आप देखेंगे तो ये है फ्लैट स्विच। इस प्रकार का अगर आप लगाना चाहते हैं तो ये वाला स्विच भी आप लगा सकते हैं। अगर हम दूसरे स्विच की बात करें तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं इस प्रकार में थोड़ा सा विड्थ जो इसकी चौड़ाई जो है जो ज़्यादा है और इसका मॉडल नंबर आप देख सकते, सॉरी मॉडल देख सकते हैं किस प्रकार का है। जो भी आपको पसंद हो वो यूज कर सकते हैं। Hosper कंपनी ने अभी इस प्रकार के स्विच भी लॉन्च किए हैं जो कि ड्यूल मॉडल के अंदर हैं और राउंड शेप में है। ये आपको हाफ कट यानी कि दो इस, इस प्रकार अभी एक वन स्विच है तो आपको इसमें डबल स्विच भी देखने को मिल जाएगा। इसकी जो प्रीमियमनेस है वो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी दी गई है। तो friends अभी हम देख लेते हैं havells के जो रियो मॉडल है उसके पास में जो सॉकेट है वो कितने प्रकार की है और कौन सी टाइप की है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं havells की जो रियो मॉडल है उसके पास में आपको एक ही डिज़ाइन की ये थ्री पिन वाली सिक्स एम्पियर के अंदर सॉकेट देखने को मिलेगी। इसकी जो लुक है वो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा लुक दिया गया है, ग्लोसी लुक है। थ्री पिन में आपको ये देखने को मिलेगी और इसके बैक साइड में आप देखेंगे तो आईएसआई मार्क यूज किया गया है यानी कि मार्का लगा हुआ है और थ्री टर्मिनल है और इसकी बिल्ड क्वालिटी मुझे अच्छी लग रही है, लेकिन यहाँ पे प्लास्टिक ही यूज कर रखा है और यहाँ पे कोई एडिशनल फीचर मुझे दिखाई नहीं दे रहा है। तो इसके अंदर आपको 6 एम्पियर में एक ही मॉडल देखने को मिलेगा। अगर हम बात करें वहाँ पे Hosper कंपनी के पास में, तो Hosper कंपनी के पास में आपको 6 एम्पियर के अंदर तीन मॉडल देखने को मिलेंगे, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। अगर आपका कोई चार्जर वगैरह है वो यूनिवर्सल है तो आप ये वाली सॉकेट लगा सकते हैं। ये इंटरनेशनल है तो इसको आप यूज कर सकते हैं, जो कि सिक्स एम्पियर के अंदर आता है। तो इसको भी हम साइड में रखते हैं। अगर हम देख सकते हैं हमें अगर हमें थ्री पिन वाली सॉकेट चाहिए तो आपको थ्री पिन वाली सॉकेट भी मिल जाएगी। इसके बैक साइड में आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको चीनी मिट्टी भी देखने को मिलेगी। चीनी मिट्टी का मतलब होता है friends, मान लीजिए आपके यहाँ पे टर्मिनल लूज है और गर्म होने की वजह से जो सॉकेट कई बार जल जाती है ना, अगर चीनी मिट्टी लगी हुई होगी तो वो सॉकेट कभी भी नहीं जलेगी। तो ये एक अच्छा खास फीचर दिया गया है इसके अंदर। और friends यहाँ पर आप देखेंगे तो ये है फाइव पिन की सिक्स एम्पियर में Hosper कंपनी की सॉकेट। इसका लुक भी आप देख सकते हैं काफ़ी प्रीमियम है और इसके बैक साइड में आप देखेंगे तो प्लास्टिक के ही टर्मिनल यूज कर रखे हैं। सिक्स एम्पियर है, आईएसआई मार्क Hosper की ब्रांडिंग है। लेकिन friends यहाँ पर एक एडिशनल फीचर है।
कई बार क्या होता है, मान लीजिए हम स्विच बोर्ड के अंदर कोई थ्री पिन टॉप लगा देते हैं, कोई प्रेस वगैरह कुछ हीटर वगैरह लगाते हैं, तो वो जब हम निकालते हैं तो सॉकेट ही उससे बाहर आ जाती है। लेकिन hosper कंपनी ने इसका सॉल्यूशन निकाल लिया है। यहाँ पर ये लॉक है, इन लॉक के नीचे अगर हम इस प्रकार का ये लॉक लगा देते हैं एक्स्ट्रा, तो वो सॉकेट कभी भी स्विच बोर्ड से बाहर नहीं निकलेगी। तो hosper कंपनी की सिक्स एम्पियर के अंदर आपको तीन सॉकेट देखने को मिल जाती है। अभी हम बात करते हैं friends कि जो havells कंपनी है उसके पास में जो पावर सॉकेट होती है, हमें गीज़र चलाना पड़ता है, प्रेस चलानी पड़ती है, हीटर वगैरह चलाना पड़ता है, तो हाई लोड के लिए आपको होस्प havells कंपनी के रियो मॉडल के पास आपको इस प्रकार की सॉकेट देखने को मिलेगी, जो कि शटर के अंदर आती है, जो कि सेफ्टी को ध्यान में रखते हुए बनाई गई है। अगर हम इसके बैक साइड में देखेंगे तो आपको इस प्रकार के प्लास्टिक में ही इसका जो स्ट्रक्चर है वो देखने को मिलेगा और इसके टर्मिनल आप देख सकते हैं ब्रास और कॉपर के यूज किए गए हैं और आईएसआई मार्क है। ठीक है, आपको इस प्रकार की ये सॉकेट देखने को मिलेगी 16 एम्पियर के अंदर havells के रियो मॉडल के अंदर। अगर हम बात करें hosper कंपनी के पास में, तो hosper कंपनी के पास में इस प्रकार की आपको पावर सॉकेट है वो दो मिलेंगी। अगर आपको शटर वाली चाहिए तो आप शटर वाली सॉकेट ले सकते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये hosper कंपनी की शटर वाली सॉकेट है। इसके अंदर क्या खासियत है वो भी मैं आपको बताऊंगा। friends, यहाँ पर मैं आपको ये भी दिखा देता हूँ कि अगर आपको विदाउट शटर वाली सॉकेट चाहिए तो विदाउट शटर वाली भी 16 एम्पियर के अंदर आपको देखने को मिल जाएगी hosper के अंदर। अगर हम इसके बैक साइड से देखते हैं तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं इसके बैक साइड में हाई क्वालिटी का जो टर्मिनल होते हैं कॉपर ब्रास के वो यूज कर रखे हैं। इसके पीछे की साइड में आप देखेंगे तो यहाँ पे चीनी मिट्टी यानी कि पोर्सलिन का यूज कर रखा है, जो कि बहुत ही बड़ी बात है, अच्छी बात है। क्योंकि friends यहाँ पे पावर सॉकेट है तो इसके अंदर हैवी लोड चलता है, हैवी लोड जहाँ पे चलेगा तो हीट बढ़ेगी, हीट बढ़ेगी तो जलने का खतरा रहता है। लेकिन यहाँ पे ये सॉकेट बिल्कुल सेफ रहेगी क्योंकि इसके पीछे चीनी मिट्टी है तो बिल्कुल भी नहीं जलने वाली है। तो hosper कंपनी ने यहाँ पे कुछ अपनी इनोवेशन कर रखी है जो भी बहुत ही ज़बरदस्त है। अभी हम बात करते हैं अगर हमें पावर सॉकेट लगाई है तो उसके साथ में हमें पावर स्विच भी लगाना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है havells कंपनी का 16 एम्पियर का पावर स्विच। पावर स्विच आप देख सकते हैं यहाँ पे ऑन लिखा हुआ है तो ये पावर स्विच है। इसके बैक साइड में भी 16 एम्पियर की मार्किंग की हुई है और मेड इन इंडिया है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे इसके पीछे की साइड में आप देखेंगे तो प्लास्टिक यूज कर रखा है और टर्मिनल जो है वो 16 एम्पियर के अकॉर्डिंग ही लगा रखे हैं। तो इसका जो लुक है वो आपको 6 एम्पियर की तरह ही देखने को मिलेगा।
ठीक है, इसके पीछे बेला प्लास्टिक लगा रखा है। अगर हम यहीं पर बात करें hosper कंपनी की, तो hosper कंपनी के पास आप देख सकते हैं ये है इनका 16 एम्पियर का पावर स्विच, जिसको आप पावर सॉकेट के साथ में लगा सकते हैं। इसके बैक साइड में देखेंगे तो हैवी क्वालिटी के हाई जो हाई ग्रेड के टर्मिनल होते हैं वो यूज कर रखे हैं और इसके पीछे भी यहाँ पे ब्रांडिंग और आईएसआई मार्क किया हुआ है। और यहाँ पर ख़ास बात यह है कि इसके पीछे भी आपको चीनी मिट्टी देखने को मिलेगी। चीनी मिट्टी का क्या खासियत होती है, क्या फ़ायदे होते हैं, वो मैंने आपको सॉकेट के अंदर बता ही दिया है। तो यहाँ पर भी स्विच के अंदर भी इन्होंने चीनी मिट्टी यूज कर रखी है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। friends, जो स्विच बोर्ड है उनके अंदर हमें कई बार क्या होता है, डीपी स्विच लगाना पड़ जाता है। तो डीपी स्विच हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे havells का जो रियो मॉडल है उसके पास में आपको इस प्रकार का डीपी स्विच देखने को मिलेगा। ये एक ड्यूल मॉडल के अंदर आता है और जैसे कि आप देख पा रहे हैं फ्रंट में आपको इंडिकेटर भी देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और इसके बैक साइड में आप देखेंगे तो इंडिकेटर के दो टर्मिनल देखने को मिलेंगे और चार टर्मिनल आपको देखने को मिलेंगे, इनपुट और आउटपुट, जिससे कि फेज और न्यूट्रल दोनों ही इन होते हैं और दोनों ही आउट होते हैं। लेकिन इसके पीछे भी आपको प्लास्टिक ही देखने को मिलेगा। ठीक है, ये करंट रेटिंग के अकॉर्डिंग हम इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। अभी हम बात करते हैं hosper कंपनी के पास डीपी स्विच। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो hosper कंपनी ने यहाँ पे बकायदा 32 एम्पियर डीपी भी लिखा हुआ है और इंडिकेटर भी दिया गया है। और friends अगर हम इसके बैक साइड से देखते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके यहाँ पे दो वायर दी गई है जो कि इंडिकेटर की वायर है और इसके अंदर भी हाई ग्रेड के हाई क्वालिटी के टर्मिनल यूज कर रखे हैं और इन दोनों टर्मिनलों के बीच में यहाँ पे एक सेपरेटर लगा रखा है, जिससे कि मान लीजिए आप यहाँ से वायर डाल रहे हैं, कोई वायर का कोई भी कंडक्टर छोटा सा होता है वो आर पार जाके दूसरे को शॉर्ट ना कर दे, तो यहाँ पे एक सेपरेटर डाल रखा है। और सबसे खास बड़ी बात है कि इसके पीछे भी आपको चीनी मिट्टी देखने को मिलेगी। तो चीनी मिट्टी जहाँ पे लगी हुई है वो तो बिल्कुल ही सेफ है, जलने वगैरह का कोई खतरा नहीं है। तो friends इसके बाद में हमें लगाने की जरूरत पड़ती है फैन रेगुलेटर। तो ये जो दो फैन रेगुलेटर हैं सिंगल मॉडल और ड्यूल मॉडल के अंदर, वो havells के रियो मॉडल के हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये स्टेप के अंदर आता है और यहाँ पे फैन का साइन भी बना हुआ है और ये आपको चार स्टेप के अंदर देखने को मिलेगा, चार स्पीड के अंदर, और पांचवा जो है वो ऑफ के अंदर देखने को मिलेगा। अगर हम यहीं पे ड्यूल मॉडल की बात करें तो आपको ये पांच स्टेप तो आपको स्पीड के देखने को मिलेंगे, छठा स्टेप आपको ऑफ का देखने को मिलेगा। इसका जो लुक है वो काफ़ी अच्छा दिया गया है, प्रीमियमनेस है। लेकिन friends कई बार क्या होता है ये टूट जाते हैं। इसके अंदर आपको क्या देखने को मिलेगा वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। इसके अंदर आपको सेम एक ही मटेरियल का जो प्रोडक्ट है वो देखने को मिलेगा, यानी कि जो ऊपर प्लास्टिक लगा रखा है उसी का अंदर से नोब का होल बना रखा है। लेकिन अगर हम बात करें hosper कंपनी की, तो hosper कंपनी के भी हम प्रोडक्ट देख लेते हैं, यानी कि फैन रेगुलेटर देख लेते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे इंट्रोड्यूस करता हूँ कि जो स्टेप वाले होते हैं उन फैन रेगुलेटर को। तो इसके अंदर आपको सिंगल मॉड्यूल और ड्यूल मॉड्यूल दोनों के अंदर देखने को मिल जाएगा।
इसके अंदर भी आपको चार स्टेप तो स्पीड के मिल जाते हैं, पांचवा स्टेप आपको ऑफ का मिल जाता है सिंगल मॉड्यूल के अंदर। अगर हम बात करें ड्यूल मॉडल के अंदर तो इसके अंदर आपको पांच तो स्पीड मिल जाती है और एक आपको ऑफ करने के लिए पॉइंट दिया गया है। अगर हम बात करें इसके अंदर आपको एक मॉडल और भी देखने को मिल जाता है जो कि डिमर स्विच के अकॉर्डिंग काम करता है। मान लीजिए इसके अंदर अगर आपको स्टेप चाहिए तो स्टेप वाला ये वाला चूज कर सकते हैं। अगर आपको विदाउट स्टेप वाला चाहिए तो आप इस डिमर स्विच वाले को भी यूज कर सकते हैं। इसके अंदर कोई स्टेप नहीं होता है। ये सिंगल मॉड्यूल में है और ये ड्यूल मॉड्यूल में है। इसके बैक साइड में आप देखेंगे तो काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी आपको देखने को मिल जाती है। अभी हम बात करते हैं इनके अंदर जो टर्मिनल, जो इनके जो नॉब दे रखे हैं उनकी क्वालिटी कैसी है। इस फैन रेगुलेटर की जो नॉब है उसके अंदर आपको तीन मटेरियल देखने को मिलेंगे। ऊपर का जो प्लास्टिक यूज किया गया है वो वाला है और नीचे अंदर देख सकते हैं क्रोम का मटेरियल अलग है और अंदर आप देखेंगे तो इसके अंदर आपको एक ब्लैक ब्लैक कलर की अलग से नॉब दिखाई देगी जो कि ये जो फैन रेगुलेटर की आगे की नॉब होती है उसको ऑपरेट करती है। इसके अंदर जो मटेरियल यूज किया गया है वो नाइलॉन का है जो कि कभी भी टूटता नहीं है, अनब्रेकेबल होता है। ये ये अपनी शेप को चेंज कर सकता है लेकिन कभी भी नहीं टूटेगा। तो इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है वो भी काफ़ी अच्छी है। Hosper कंपनी ने छोटी-छोटी बातों का बहुत अच्छे से ध्यान रखा है। तो friends, जैसा कि भी आपने video के अंदर देखा, हमने आपको दो बढ़िया बढ़िया अच्छे अच्छे ब्रांडेड कंपनियों के प्रोडक्ट दिखाए, लेकिन इनके अंदर भी आपको काफ़ी डिफरेंस देखने को मिला है। इनका जो रेट है वो आपको लगभग सेम ही देखने को मिलेगा जब आप मार्केट में जाते हैं तो आप अपने अकॉर्डिंग चूज कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने आपको दोनों ही कंपनियों के प्रोडक्ट दिखाए हैं, दोनों ही कंपनियां बेस्ट कंपनियां हैं। इनके अंदर क्या डिफरेंस है वो भी आपको पता लग ही गया होगा। इनके प्रोडक्ट को देखते हुए, इनके फीचर फंक्शंस को देखते हुए, अगर मुझे यहाँ पे प्रोडक्ट लगाना होता मेरे घर पे तो मैं यहाँ पे ये Hosper कंपनी का लगाता, क्योंकि friends इसके अंदर हमें काफ़ी एडिशनल फीचर मिल जाते हैं। ये बात नहीं है कि ये ख़राब है, ये भी बहुत ही अच्छी क्वालिटी के प्रोडक्ट है, लेकिन इसके अंदर काफ़ी अलग है, अलग चीज़ें हैं, क्योंकि इसके अंदर एक ही मॉडल देखने को मिल जाता है। अगर मान लीजिए हमारे घर में ऑलरेडी कोई स्विच सीट लगी हुई है तो उसके अंदर हमें स्विच लगाना पड़ जाए तो ये स्विच नहीं लगेगा, लेकिन ये वाला स्विच लग जाता है। ये किसी भी सीट के अंदर लग जाता है जो कि एक स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग सीट आती है। तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि अगर मुझे लगाना होता तो मैं Hosper कंपनी का लगाता। आप अपने रिक्वायरमेंट, आप अपने हिसाब से चूज कर सकते हैं, मार्केट में जाके कोई भी कंपनी का आप सामान ले सकते हैं। तो friends, आज की ये video आपको कैसी लगी कमेंट करके हमें ज़रूर बताना। अगर आपको ये video अच्छी लगी तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। अगर आपको ये डिफरेंस अच्छा लगा, अगर आप इसी प्रकार के और डिफरेंस की video चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताना, हम आपके लिए ज़रूर video लेकर आएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।